हेगाई जोऑ थो बेग मैं यीटुब चैनल तो आज हम करेंगे कौन सा वाला ईमिक अप करींगे औररेंज भाइट और ग्रिन तीनों को कंबीनेशन वाला करेंगे तो सबसे पहले माईमिक अप से ही प्राइब मे 선व में स्बम सर यही तो हम पहले कॉंसिल कर लेंगे सबसे पहले मैंने अच्छे से पुरी फ्रेज को वाउश की और फिर उसके बाद उसके उपर मॉश्चिराजर प्राइमर लगा ली ठी और अभी मैंने यह कंसील सब की हूँ इसके उपर लगा ली और फिर अभी यह ब्लेंड कर रही हूं और फिर उसके उपर पाउडर लगा रही हूँ और अभी मैंने ओरेंज कलर ली हूँ और वो अप्लाइ कर रही हूँ और मैं ये डार्क कर रही हूँ ओरेंज कलर और अभी वाइट आप तो बोलोगे कि हाँ अभी ग्रीन कलर कहा पर लगाएंगे तो मैंने ग्रीन कलर का आईलाइनर लगाई हूँ तो वो कैसे लगाई हूँ आप देख देख रही है सबसे पहले मैंने टूबे जेल ली उसको मैंने as a eyeliner eyeliner जैसे apply करते है वैसे ही मैंने two way gel लगाई और फिर वो gel के उपपर मैंने glitter लगाई जो green color का glitter आता है न वो मैंने glitter लगाई उसके उपपर और ये मैंने मीशो से मंगाई थी वहाँ पर मुझे शाद से 20 से 24 पेस मिले उसमें बहुत की प्यारे प्यारे color है और glitter भी बहुत अच्छा आयाता मुझे तो दूसरी आख के उपर भी मैंने two way gel लगा रही हूँ और फिर उसके उपर भी मैं glitter लगा लूँगी ठीक है और आप देखी सकते हो के glitter भी कितना अच्छा है अभी price शायद से बढ़ी होंगी मैं link description में दे दूँगी आप जाके देख लेना अगर से आपको लेना होगा तो और मैंने सामने में नहीं लगाई थी glitter तो फिर मैंने face से वहाँ पर two way gel लगाई और फिर उसके उपर glitter लगाई और अभी यह मैं powder से जो extra glitter था face पर गिरा हुआ वो मैंने पोच ली उसके बाद फिर मैंने wipe से चेरा पोच ली थी और moisturizer primer लगा के अभी मैं यह orange color का character लगा रही हूँ जहाँ जहाँ पर मुझे dark spots से वहाँ वहाँ पर आखों के नीचे और उसे मैं अभी अच्छे से blend कर रही हूँ और वो blend होने के बाद मैंने dot dot करके पूरे face पर foundation लगा ली और उसको भी फिर में अच्छे से blend कर लूँगी और आपको यह eye makeup कैसा लगा जरूर कमेंट करके बताना ठीक है पसंद आया नहीं आया कैसा लगा जरूर बताना कमेंट करके और आप सभी को advance में happy independence day और पूरा make up भी आपको कैसा लगा वो भी कमेंट करके मुझे जरूर बता देना अच्छा लगा नहीं लगा और क्या क्या changes कर सकती हूँ मैं सब कुछ आपको जो लगता है मेरा यह वीडियो देखते के वो आप कमेंट करके मुझे बता देना ठीक है और मैं मेरे पूरे photos जाए वो इंस्टा पे upload करूँगी मेरी idea तनुक और पड़े आप वहाँ पे जाके मेरे photos देख सकते हो lips के बाजू में आखों के नीचे और इसे भी फिर मैं अच्छे से blend कर दूँगी यह मैंने highlight की उसके साथ मैं contouring भी कर रही हूँ और इसे अभी मैं अच्छे से blend कर लूँगे फिर highlight को blend करूँगी और फिर contouring को blend करूँगे तो यह हम blend करें और वीडियो अगर से आपको पसंद आये तो like, comment, share, subscribe करना मत बूलना ठीक है यह हो गया हमारा अच्छे से blend और फिर अभी मैं इसे powder से set कर दूँगी order से set होने के बाद मैंने lower lash line पे orange color का eyeshadow लेके लगा लिए सबसे पहले न मैंने आखों में white का जल लगाई थी लेकिन मेरे उपर white का जल सूटी नहीं होता है फिर मैंने न उसके उपर black का जल apply कर लेती अभी हम करेंगे mascara मस्कारा लगा लेंगे तो आप बताना देखो white का जल अच्छा लगता है मेरे उपर या फिर black यह white का जल के उपर और black लगाऊंगे तब बे देखना मुझे तो ऐसे लगा कि मेरे उपर black का जली अच्छा लगता है इसमें मैं चूड़े इल दिक्री थी बहुत ज़ादा मस्कारा लगा लेंगे lower lashes पे भी और अभी मैं यह black का जल लगा रही हूं तो आप कमेंट करके ज़रूर बताना है मेरे उपर कौन सा काजल सूट करता है white या फिर black मुझे तो black की अच्छा लगता है है यह वो गया हमारा काजल और अभी हम करेंगे हैलाइट और कैसे लगा ज़रूर बताना कमेंट करके ठीक है अच्छा लगा नहीं लगा और जो झाल जो जो और एपको मन में आता है वो हो कमेंट में लिख देना मिल आल ना है अए और रहन च्छा लगाएट और अभी हम लगाएंगे लिप्स्टिक मेने डॉर मेरी मिठ्एक लगाए और वीडियो को इंटक देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया आपका थेंक यू और मेकप कैसा लगा ज़रूर बताना कमेंट करके आये मेकप, पूरा मेकप ज़रूर कमेंट करना ठीक है ये हो गया हमारा लिपस्टिक लगा के बस थोड़ा सा बाकी है, फिर हो ही गया ये फाइनल लुक थेंक यू, बाइ बाइ